लखनऊ में आयोजित हुई योगी सरकार की कैबिनेट बैठक में शिक्षा मित्रों के प्रस्ताव पर मुहर लग गई। आपको बता दें कि बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से शिक्षा मित्रों को वेटेज देने का प्रस्ताव था, जिस पर कैबिनेट ने मोहर लगा दी है। योगी सरकार प्रदेश के एक लाख पैंसठ हजार शिक्षा मित्रों को शिक्षक भर्ती में उनके सेवा काल के आधार पर 25 अंक तक का वेटेज देने जा रही है।
वही बात है कि अब एक पात्रता परीक्षा को उत्तीर्ण करना आवश्यक होगा। 60 परसेंट उसके नंबर होंगे और 40 परसेंट में उनकी जो क्वालिफिकेशन है, वेटेज है, वो सारी चीज़ें आएंगी।
वहीं इस मौके पर कैबिनेट मंत्री श्रीकांत शर्मा ने बीएचयू में हुए बवाल पर कहा कि जिन लोगों को जनता खारिज कर चुकी है, अब वो लोग शिक्षण संस्थानों का इस्तेमाल कर रहे हैं।
हताश और निराश जो लोग हैं, जिनको जनता खारिज कर चुकी है, वह लोग अब शिक्षण संस्थानों को के वातावरण को दूषित करना चाहते हैं और ऐसे लोग, ऐसे वो लोग हैं जिनको अब कहीं पर कोई पूछ नहीं रहा है।
आपको बता दें कि बेसिक शिक्षकों की भर्ती के लिए शैक्षिक गुणांक के अलावा लिखित परीक्षा भी आयोजित करने का सरकार का इरादा है। इसके लिए कैबिनेट बैठक में उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा सेवा नियमावली में संशोधन के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है। लखनऊ से अनिल सैनी, Punjab Kesari टीवी।